चैप्टर आता है हमारा linear programming means chapter 12 काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और एग्जामिनेशन में इससे पक्का एक एग्जामिनेशन में हमारा क्वेश्चन आता है। सबसे पहले इसमें कुछ बेसिक चीजों को समझते हैं, बाकी इस चैप्टर में हम एक क्वेश्चन को एग्जांपल मीन्स एक एग्जांपल समझेंगे, उससे आपका सारा क्लियर हो जाएगा किस तरीके से क्वेश्चन आता है। जैसे सबसे पहले ऑब्जेक्टिव फंक्शन आपका आ जाता है लीनियर फंक्शन जेड, आपका जो एक लीनियर फंक्शन होगा z which is to be maximise और मिनिमाइज। मीन्स ऑब्जेक्टिव फंक्शन आपका क्या होता है, आपका एक फंक्शन होता है जेड जिसको आपको मैक्सिमाइज या फिर मिनिमाइज करना होता है वो। नेक्स्ट आता है डिसीजन वेरिएबल, जो x one x two x three होंगे वो आपके डिसीजन वेरिएबल होंगे कि वैल्यू को कम करना है या फिर ज़्यादा करना है। नेक्स्ट आता है कॉन्स्टेंट। कॉन्स्टेंट्स आपकी क्या होंगी, जो आपकी कंडीशन होती है under which the optimization is to be accomplished. जैसे जब हम एक क्वेश्चन करेंगे उसमें हर एक चीज को डिटेल में समझेंगे किस किस तरीके से आपका एक सॉल्व होगा। अभी तो आप सिंपल पॉइंट समझ लो। Non negative restriction means constants which describe the variables, और फिजिबल रीजन मतलब होगा एक तरीके से जो हमारा शेडेड रीजन है, मींस जहां पर हमें अपना आंसर मिलने वाला है उसको हम बोलते हैं अपना फिजिबल रीजन। अब हम अपना देखते हैं कि अपना जो क्वेश्चन है वो किस तरीके से एग्जामिनेशन में आएगा। एक क्वेश्चन की हेल्प से हम इस पूरे चैप्टर को समझते हैं। तो क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया होगा, आपकी एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से, a factory makes a tennis racket and cricket bats. A tennis racket takes 1.5 hours of a machine time and 3 hours of the craftsman time making its while the cricket bats take 3 hours. और मशीन को लगता है, मशीन टाइम लगता है उसमें 1 आवर, मतलब कि तीन, तीन घंटे लगते हैं मशीन के और एक घंटा लगता है आपका क्राफ्टमैन का। अगर आपको क्या बनाने हैं, आपको बैट बनाने हैं, और ऐसे आपका टेनिस बैट था। ऐसे in a day the factory has the availability of not more than 42 hours of machine. Means एक दिन में जो मशीन चल सकती है वो 42 आवर्स चल सकती है, और जो क्राफ्टमैन काम कर सकता है वो आपका 24 आवर काम कर सकता है एक दिन में। ठीक है, आपको इसमें आपको बताना है what numbers of rackets and bats must be made if the factory has to work at a full capacity. Means अगर मशीन आपका क्या करे 42 आवर्स काम करे और क्राफ्टमैन आपका क्या करे 24 आवर्स काम करे, तो जो कितने नंबर ऑफ रैकेट्स और बैट्स आपके बन पाएंगे ये आपको बताना है। साथ साथ आपको बताना है कि अगर आपकी जो बैट का जो प्राइस है वो 20 रुपीज़ है और sorry if the profit on the racket and the bat is 20 and 50, means अगर आपको एक रैकेट पर जो प्रॉफिट हो रहा है वो 20 रुपीज़ हो रहा है और एक बैट पर जो प्रॉफिट हो रहा है वो 10 रुपीज़ हो रहा है, तो आपको बताना है आपका मैक्सिमम प्रॉफिट आपका फैक्ट्री का कितना होगा अगर वो फुल कैपेसिटी पर वर्क कर रही है। तो देखो आपको सिंपल सबसे पहले आपको क्वेश्चन पढ़ के आपको क्या करना होता है, आपको बनानी होती है लीनियर इक्वेशन, मींस एक तरीके से इनइक्वालिटी वाली इक्वेशन। तो यहाँ पर यहाँ पर आपको पता है कि जब मशीन मशीन के पास कितना टाइम है, मशीन आपका 42 आवर्स से ज़्यादा क्या है काम नहीं कर सकती। मींस 1.5x प्लस का 3y इज क्या बन जाएगा, is less than equal to 42 हमारा बन जाएगा। मींस आई एक्स आपने क्या ले लिया, एक्स आपने नंबर ऑफ क्या ले लिए, रैकेट्स ले लिए, और जो बैट्स है वो आपने क्या ले लिए, वाई ले लिए। ऐसी जो क्राफ्टमैन है वो कितना कर सकता है, मैक्सिमम टाइम 24 दे, दे सकता है। तो आपका 3x प्लस का वाई इज इक्वल टू किसके लेस देन इक्वल टू आ जाएगा, 24 के इक्वल आ जाएगा। Means max to max 24 hour के काम कर सकते हैं, या फिर हम उससे क्या कम काम भी करा सकते हैं। तो आपको यहाँ पर अगर फुल कैपेसिटी पे वर्क कराना है तो आपको क्या कर देगी, लेस देन का जो साइन है वो आप किस चीज में कन्वर्ट कर दोगे, इक्वल में कन्वर्ट कर दोगे। और आपकी दो इक्वेशन आ गई, दो इक्वेशन को सोल्व करके आप अपना एक्स वाई की वैल्यू निकाल लोगे, और एक्स वाई की वैल्यू निकालने के बाद आप क्या बना लोगे, टेबल बना लोगे। ये तो आपका काम सिंपल वही है, जैसे आप linear equation in one variable in two variable को आप सोल्व करते थे linear equation in two variable को आप सोल्व करते थे तो इस तरीके से आपने टेबल बना ली। मीन्स एक आपका एक्स था, एक आपका वाई था, आपने सोल्व कर लिया। तो टेबल आपकी कुछ इस तरीके से आ गई। ये आपकी इक्वेशन हो गई one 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 point five x plus का three y is greater than equal to forty two के इक्वल आपका आ गया। अब आपको क्या करना है, अगर आपको मैक्सिमम प्रॉफिट करना है तो जो आपका क्या हो गया, एक्स और वाई होगा वो आपका क्या होगा, ग्रेटर देन आपको greater than equal to zero रखना होगा। तो जब आप अपनी वैल्यू रखते हो, the profit on the racket is twenty and the bat is ten, तो अगर जब अपना प्रॉफिट जो हो रहा है आपका रैकेट पर वो ट्वेंटी है और बैट पर टेन है, तो आपकी जो इक्वेशन बनेगी, मीन्स जो आपकी प्रॉफिट की जो इक्वेशन बनेगी वो z is equal to twenty x plus का टेन वाई, मीन्स जो टोटल आपका रिवेन्यू होगा वो किसके इक्वल होगा, ट्वेंटी एक्स प्लस का टेन वाई के इक्वल होगा। मीन्स जितने आपके बैट बिकेंगे वो एक्स इंटू ट्वेंटी कर दोगे, और जो जितने आपके आपके रैकेट्स बिक रहे थे वाई मीन्स एक्स वाई जो भी हम लेके चले थे वो, ऐसे आपका जो मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन हो गया प्रॉब्लम का वो आपका हो गया z is equal to twenty x plus का टेन वाई, आपकी क्या होगी प्रॉब्लम आ गई। अब आपकी जो भी दो लीनियर इक्वेशन बनी थी उनको आप क्या बना लोगे, दोनों की जो लाइन इक्वेशन बनी थी लीनियर इक्वालिटी, उनको आप ग्राफ में प्लॉट कर लोगे। ग्राफ में प्लॉट करने के बाद जैसे आप अपना वो इनइक्वालिटीज वाला क्वेश्चन सोल्व करते थे, मीन्स ग्राफ में दोनों इक्वेशन आपने क्या की, आपने प्लॉट कर दी और आपने जीरो की जीरो एक्स और वाई की वैल्यू जीरो जीरो रख के देखी और वहां पर अगर वैल्यू ट्रू आ गई तो आपने ओरिजिन की तरफ शेड कर दिया, और अगर फॉल्स आई तो ओरिजिन से आपने क्या कर दिया, दूर से क्या कर दिया, शेड कर दिया। तो यहाँ पर अपनी जीरो जीरो की वैल्यू मींस एक्स और वाई आपका क्या है, greater than equal to zero है, तो आपका शेड किस तरफ होगा, ओरिजिन की तरफ शेड होगा। तो ये आपका क्या आ जाता है, ये आपका एरिया ऑफ शेडेड रीजन आपका आ जाता है। अब जो आपका एरिया ऑफ शेडेड रीजन है इससे आप क्या निकालते हो, आपके चार पॉइंट्स आ जाते हैं। जैसे आपके आ जाते हैं ए बी सी डी, आपके चार पॉइंट आए हैं, उनके जो कोऑर्डिनेट्स है वो आप वैल्यू लिख लोगे। और ये जो कोऑर्डिनेट्स है एक्स और वाई, जो आपकी जेड आया था z equal to twenty x plus का टेन वाई आया था, उसमें आप वैल्यू रख रख के देखोगे, वहां से आपकी जेड की वैल्यू जहां पर भी मैक्सिमम आएगी, जैसे मैक्सिमम आ रही है बी पॉइंट पर, बी फोर और ट्वेल्व पर मैक्सिमम आ रही है, मीन्स दो सौ, मीन्स वो क्या है दो सौ रुपये मैक्सिमम कमा सकता है। तो यहाँ पर आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट होगा फैक्ट्री का, अगर वो पूरे दिन मीन्स फुल कैपेसिटी पर काम करे तो आपका टू हंड्रेड रुपीज होगा। तो इस तरीके से आपका मतलब क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आएंगे। क्वेश्चन में आपको सिंपल आपको क्या दिया होगा, सबसे पहले तो आपको एक क्वेश्चन फॉर्म करके देगा, उसमें से आपको क्या बनानी है, लीनियर इनइक्वालिटीज की इक्वेशन बनानी है, फिर उनको लीनियर इनइक्वालिटीज को आपको क्या करना है, फॉर्मुलेट करना है एक जेड की फॉर्म में, जो जेड फिर आपने z की फॉर्म में फॉर्मुलेट कर दिया। अब ये जो z हो गया ये आपका क्या हो गया, ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो गया। अब इसमें मैक्सिमाइज और मिनिमाइज आपको करने को बोले तो आपको लीनियर इनइक्वालिटीज की जो इक्वेशन थी उसकी उसकी हेल्प से आपको ग्राफ बनाना है और वहां से आप पॉइंट आउट कर लोगे कि आपका किस तरीके से आपकी क्या बन रही है, आपका शेडेड रीजन आ रहा है और कहां पर आपका कौन सा पॉइंट आपका आ रहा है। इस तरीके से आप अपने कर सकते हो linear programming के क्वेश्चन। इसी तरीके से सिंपल सिंपल एक क्वेश्चन आपका एग्जामिनेशन में आएगा। आगे हम तो इस तरीके से आ जाता है हमारा चैप्टर linear programming.